अही ज्ञान सूर्य संचरे आपनु चित प्रकाशित करे अही ज्ञान यागन सूर्य संचरे चित प्रकाशित करे शाब्न प्रकाशे अर्थ उजाशे तर्क मल्मना सहजविकासे ज्ञानाम्रुत निर्जरे अर्ध्यसव सत्यनेवनेधरे धन्य गुर्जरीनी शुब द्रश्टी विश्व कोशनी एवी सुष्टी तमस ताप संहरे अंतरे सुख समजन नूठरे रेवा जलशी शक्ति दाईनी सक्त्य सम्मुदा मुक्ति दाईनी विश्व विहाराज करे, शील सत्व संहरे, गुर्जरी विश्वर उपने वरे गुर्जरी विश्वर उपने वरे गुर्जरी विश्वरूपने वरे गुज्रात विश्वकोष्ट रस्नाव क्रमे जुदी जुदी व्यक्याद माला उनु आयोज्यान थाईशे आजे धर्मत तत्व गिनान स्रेणी नी व्यक्याद माला चे आ व्याख्यान माला प्रितिमें स्याहना सवजन्य थी रजू थाई छे आजे आपने स्रीमद राजचंद्रना आत्मा सिद्धी सास्त्र विशे मानवाना छे आ विशे उपर डौक्टर पदमस्री कुमारपाल देसाई पोतानों व्याख्यान रजू करवाना छे तेमनों परीचे यापपो होई तोमारे गागर्नी अंद साधेगर भरवा जेवो काम करवो पड़े कारण के तेवो बहुमुकी प्रतिभा धरावे छे और अनेक शेत्रों साथे संक्रा एला छे खास करीने तेवो शिक्षन, साहित्य, पत्रकारत्व, तेमच धर्मदर्शन बहुँ सारी रिते जाने छे आम कहिए तो तेमना लोही मां आ सग्रू एकत्व थाई गयू होई एवो आपडने लागे छे खास करीने तेमने जे डौर्शो जेटला पुष्टकों लख्या छे तेमां थी पाच पुष्टकों तो स्रीमद राजचंद्र ना विशे नाच छे आप पुष्टकों नी वाद करिये तो जेंदर्म, स्रीमद राजचंद्र और माहत्मा गांदी ये पहलू पुष्टक छे स्रीमद राजचंद्र और माहत्मा गांदी ये बिजू पुष्टक छे आ पुष्टक अंग्रेजी भाषा मां पाण उप्दलप्द छे ते उप्रांत मोल मार्दनों अम्रुत और अध्यात्मानों शिखर ए पुस्तक कुमार पार देशाये लखेल हुचे स्रीमद राजचेंद्र जेन्या आध्यात्म सास्त्र विश्याप्डवाद करिये तो आत्मा सिद्धी सास्त्र ने पहली नवंबरे इटले के आसो वद एकमना दिव से चन्नी पढ़वाना दिव से 125 वर्ष थाई शे श्रीमद राजचेंद्र ना विचार ने विश्तार्थी जो आपने मानिये तो खरेखर आपनू जिवान उतकर्ष पामे शे आ व्यक्षेंदेर में वच्चे वच्चे जे सुरीलों कंठ मानवाना छिए ते अलपा बेन शाहद्वारा करियो रजु करवा मा आवेली शे तो चालो मानिये श्रीमद राजचेंद्र नू आत्मत हिज्दी सास्त्र विशे नू पदमस्री डॉक्टर कुमार पाल देशाय नू व्यक्ते लिए राग द्वेश अग्ज्ञान ए मुख्य कर्मनी ग्रंथ आ कर्मनी मुख्य ग्रंथी ओचे अने थाय निव्रुत्ती जेह थी तेज मोक्षणों पंथ जगत आखु राग थी अने द्वेश थी जीवतु होई प्रत्यक मनुष्य नो आधारज जीवन नो मापदंड कि जीवन नी दिवादान नी दुर्भाग के राग अने द्वेश होई गमता तरफ नी आ सकती अने अनगमता नी उपेक्षा एज ज्यारे चौपास चालतू होई त्यारे एक एवाद सुरिय नो उदाई थाई चे के जे आ कर्मनी गरंथ तोड़ी नाखे चे अग्णियानमा थी ग्णियानमा जमानी एक आखी यात्रा शरूब थाई चे आत्मसिद्धी शास्त्र थी अने एक कल्पना करिये के आजे विक्रम सम्मत ओगनी सुने मावन मा रचायला श्री आत्मसिद्धी शास्त्र ग्रंथ एने एक सुने पचीस वर्ष थाशे पर जेम जेम वर्षों वीत्ता जाईचे तेम तेम मुमुक्षों अनेक मुमुक्षों जीवन मा एनो अजवारू प्रसर्तु जाएचे कोई राक्ती एनी पासे नहीं गया दुरुभाग्य कोई दुवेश्टी नहीं गया अग्रियानने कारणे नहीं गया परन्तु बनियों के जेम जेम समय जाएचे तेम तेम आत्मसिद्धी ना मुक्ष ना पंथ तरफ प्रयान करना ना लोग को वत्ता जाएचे और त्यारे कल्पना करिया आपड़े विक्रम संबत उग्ली सोने 52 ने आ समय श्रिवद्राज चंदर जी आनंद महता अने उग्ली सो बावन नी आसो सुध एकमे एहमने एक पद लख्यू अने एक पद छे मूल मारग सामभणों जीननों रे आत्यंत प्रसिद्ध अने मुमुक्षों ना कंठे गवातू रहेलू आपद एजाने मूल मारग तरफ आपने लक्ष आपता होए महवीर ना ये मारग तरफ लक्ष आपता होए आगमनी ये वानी नो आपने आत्म साक्षात कार करा होता होए अने ए रीते एमिरे जाने पेलो मुर्ग मारग बता होए नो होए एज रीते थोड़ाक समय बाद श्री आत्म सिद्धी शास्त्र नो सर्जन करो आसो सुद्ध एकम अपदनी रचना आसो सुद्ध बीच श्री रामदास स्वामिये मराठी मा लखेल दासमोध नो गुजराती अनुवाद एमने वाचे अने वाश्ता वाश्ता एमा जे वेदान्त विशयक जे विचारों कहता ए वेदान्त विशयक विचारों अवगाहन करवाने युग्य छेऊ लागाई जे एमा थी प्राप्त था तो आत्मार्थ ए जुवे छे अने ए आत्मार्थ विचार करवामा क्रमे करीने जेम सुगमता थाई सुलबता थाई छे और पच्छी तुरी जिनादिव से आसो सुद्ध तुरी जिनादिव से विक्रम संमत 1922 शिबत राच चंदर जी एक पत्त्त लखे जी अने एक पत्त्त लखे जी एक महान जिग्ना सो ने कि अपत्र लगए यह देड़ मारे ता अन्य काम करता' इवा मोहनलाळ क्रमचन गांधीी ने लगखिछ है आजि आ आण मोहनलाल प्रत्ये, उपर लखें चेए मोहनलाल प्रत्ये, महनलास करम चार्म गान्धी, माकमा गान्धी ने लखेंचेए अरे डर्बंधी लखेंचे, बन्वियत्व हो खेंचे गांदी जी ने रक्षिन आफरी का शिक्त अब्दुल्ला लई गया आधा, जिनी साथे अन्यनो आहार ग्रहन करवों के रही ए विशे गांधी जी ने श्रीमत जी उत्तरा पेजे। हजी आगल जहिए आसोवद एकम अने घुरुवार एक महान दिवस। ग्रहन ने जणहलाव तो दिवस। पहुतिक जगत नहीं पर आध्धात्मिक जगत नहीं पराकाष्ठाने दर्शाव तो दिवस। आत्मग्रहन ने प्रापती बाते नो एक उपनिशद प्राप्त थाया नो आधभूत दिवस। जेमा, श्रीमजी नो आत्मा नन्न, आत्म प्रतीती और आत्मा अनुभाव एनो एक सुभग समन वाई, 142 तुहुरामा बाला छे। जाने आखाई शर नर्षन नो सार एमने अमा आपी निदो होई एवो आपने अनुभाव थाई जे। अने एटलुद नहीं, मात्र तत्व गिन्यान तो खरू। पर एना थिया विशेश, एक वाद एक करा छे अने तिये छे ए समये प्रवर्तमान, धर्मन, इस्थिती और ए विशेना पोताना विचान। एटले के एक माजू तत्व गिन्यान चे अने विजी माजू ए तत्व गिन्यान नू योग्य प्रागट्य थाई ते माटे नी परिस्थिती नी जंखना चे। मत्र तत्व गिन्यान आपीने नहीं पर ए तत्व गिन्यान वर्तमान समय मां एमां काया-काया अवरोधक मलो छे के जेने कारणे आ तत्व गिन्यान सुधी व्यक्ति पहुँचतो नचे। काया-काया आवरनों आभी गया चे। काया-काया बाहिया डंबरों येना उपर आभया चे। अन्य एहने चरा अडगा करीने हैं ए सुरियनी आसपास जामी गयेला वादड़ाओने घंगोर वादड़ाओने दूर करीने ए आत्म सिध्धिशास्तर नी बात करेंचे। अन्य एटलेज नवेक दीवस पच्छी आँ आत्म सिध्धी विशे स्वयम श्रीमत जी लगुराच स्वामी ने एक पत्र लखे चे अन्य एमा कह चे के अनंतवार देहने अर्थे आत्मा गाल्यों चे। जे देह आत्मा ने अर्थे गाल्षे ते देहे आत्म विचार जन्म पाम्मा युग्य जानी सर्व देहार्थ कल्पना छोड़ी लई एक मात्र आत्मा अर्थमाज तेनों उप्यों करवों एवो मुमुक्षु जीवने अवश्य निश्चाई जोईए। इतले के मतभेदोनी दुनिया थी दूर, वादवीवा थी अर्गा, और मात्र पोते व्यक्ती पोते आत्मा अर्थमा स्थीर बने, सगलूत्य जीरे। और एने मात्र आत्म स्थी शास्त्र नों सहज उद्गार एमने आपएवची मानवी शा माते अनन्त दूख पाम्यों चे। एनू कारण आत्मा विशे नू एनू अग्ञ्यान चे। ए आत्मा विषे ना अग्ण्यान ने कारणे ए जीवन भर दुख पामतो रहे चे, आत्मा विषे नु ग्ण्यान जे एगम जानाई ते सववयम जानाई, जे एक आत्मा ने जाने चे ए सर्व ने जाने चे, परमानस नु दुर्भग्य चे के ए आत्मा ने जानतो न थी एनी आत्मा ने जानतो नथी पर एनी लालसा ने जाने जे आत्मा ने जानतो नथी पर एनी भाउतिक इच्छा पाचल ने दोरतो रहेची। इले आत्मसिद्धी शास्त्र एकोई तरक निखोज न थि कोई गरंथना सहारे प्राप्त थायलो उघाड न थि कोई गरंथना आधार पर चालती घटना न थि पर आत्मसिद्धी शास्त्र ए आत्मानु भाव नु एक रधाई चीश शमद रात्याचनदर चीश पता है आत्म भाव नु रधाई श्री वहित आत्मसिद्धी अ우द स्यत्धी प्रगत चीश। सामन्यमानवी बे आखे बे नेत्र थी आ जगत ने जोतो हुई जी पर श्रीमद राजचंदर जी पासे एक तरीजियों नेत्र है तो कि अत्रीजआ नेत्र नी प्रसादी के जेना थी एक फिलाय रहस्यों आत्माना उंडाणमान पडला कितलाय रहस्यों आपै जी अने अप क्रूती शरी आत्मसिद्धी शास्त्र है यह वी क्रूती छे कैं जेमाँ ए पोते हैं मनो कध्यात्मनी उच्चता अने कवीतानी अब उप परम्वानी जाने प्रगट थाए, त्याने महां मन्ने मोलेचे, एक अध्यात्मना शिखर पड़ पड़ होई, और तमे कवितानी दृष्टी जो होतों काविना शिखर पड़ पड़ होई, और इतले च, आत्मसिद्धी शास्त्र नू सर्जन थयो, सर्जन न थी थय कोई संकल्प न थी, कारण एचे के संत तुकारा में कईउचे के संकल्पासी, धोका, सहज ते उत्तम, आ सहज प्रगटी लिवानी जे, एडि पाछन कोई हेतू न थी, जें सत्य अने सत्वने, पोतरी एक आगवी सुवास्वाई, गुलावी सुवास्वाई, अप ये सत्वने सत्य ने गुलावने अत्षर नहीं जरुल होती न थी, और दी थें सत्य के सत्य थां, उर्परम सत्यने नो प्रागट्था थां, ये प्रागट्थी आप आप थतु हैयätter, ये कोई पाछन कोई हेतू, कोई स्पष्ट वें न थी, बस अंदर मांती शरीता न परिणा में जें कैलास पर रहेला शिवनी जटा मां गंगानु आउतरण थे अपने जानियें चे कोई भगीरत ने काजी थे तो एब अउधार ने काजे शिवनी जटा मां थी गंगानु आउतरण थे एवी जडिते अहीं पर सुभाग भाहिने वाटे स्रीमद राच्छंदर जी आउनी पर लू अमृत रिलावे और केवो यह अमृत इमा समग्र मानव जात प्रत्य मत्र समभाव नहीं पर सर्वजीव समभाव यहां जुआ मोलाई सर्वजीव प्रत्यरों समभाव विशादगरस्त अर्जुन श्रीकृषिन नी प्रत्यक्षवता कुरुक्षित्र मेदान मा रथारुड अन्य त्यारे श्रीमद भगवद गीता निक्रें करिकाल सर्वग्न हम्चंद्राचारियनी वाणी वहे और प्रमारत कुमारपाले नू पान करें गौतम स्वामी प्रूच्छा करें और भगवान नी देशना भेवाबालें यह कोई आनन्द बिख्व आनन्द प्रश्ण करें और भगवान मुद्ध एन उत्तर आपें विचार ए करें के आत्मसिद्धी शास्त्र नी रचना समय एक कौनी उपस्थिती अती महमुमुक्षु अम्मालाल भैतो खराज पर एक उपस्थिती अती यह उपस्थिती अती लगूराज स्वामी नी एनु कारण यह चे के लगूराज स्वामी यह वारभ मार श्रीमद राच्यंद्र जी ने विननती करी अती के संकित प्राप्तत है विना जो मारो दे छूटी जर्षे तो आ सगलू अमारी साधूता पर आम अनु सगलू एले जर्षे चाली जर्षे अने क्यारेक कोई समान घटना अपने विचार मा नुबाडी दे जर्षे बन्यों तो यह वो के लगूराज स्वामी एले के मोनिश्री ने लल्लू जी ए ए समाए एक सूदतना जहवेरी जे मनु नामातू लल्लू भाई ये दस मार महिना थी बीमार हता अने एमनों देह कि आक ऊपतना जानी त्यारे स्वाय मोनिश्री लल्लू जी स्वामी पोत्ते धास मार महिनाती मीबार अतने जुो कि एक अपतना नू साम्य अने थोड़ा चिंता तूल करी देजन में तंधे ए तले आने थायू के मानों देह छूटी जशेतों त्यारे एमने कुरूपाण आणर आपके सारों 20 देव्ने अवानलाइं मुख्या रात्र मिला सतना पत्र म abbiamo你ग आपके समयि74 निए ऑदिमाठ मेें नित्य चे एक कर्मनों करता है कर्मनों भोगता है मोख्ष चें और मोख्ष नो उपाय पर जे अब अधी बाब तो एविना छो पदेना पत्र में में आपी कदा अपने हम कई शक्ये क्या छो पदेनों पत्र ए सम्यक दर्शन ने रेवा माटे नू एक सर्वोत कुरुष्ठ इन्डी वास्थान कई शकाई अरे त्या आठियंत मारमिक भक्ति थी सुट्रात मक्षयली मा आप अरे मह आ छो पदेने विच्यारवाथी कैरीते व्यक थी संभ्यक दर्शन पामी शक से एनों उपाई बता नू छो पद्नो पत्र अत्यन तो सुत्रात पक शैली मा दखाल जो अने आ पत्र मां सिमध राच्चंद्र जीये आत्म तत्मनी यथार्थ उलखान आपी जे अने एमां कई लिते जीव सम्यक नर्शन पामीशके एनू स्पष्ट अने क्रमिक समझ आपी जे सद्गुरु, सद्गुरुनी भक्ती नू महात्म अने तेना द्वारा थती प्राप्ती नी वादकरी ने आ पत्र तिवो ये पूल्ण करा छे अने एने परिला में आ पत्रों वांचताच जे मने सम्यक नर्शन वीना, सम्कित वीना आ देह पढ़ी जशे तो शू थशे अने, चुbrahim जागी होती तेवा श्डी लगुरात स्वामी ने, मुरी श द्ची लड्लु जी ने आ पत्र मोड़े छे अन्या पत्र वांचे आप छी लगुर्यात स्वामी कहे छे के जीवने योग्यता होई तो सम्यकत्व प्राप्त थाए एवी विच्यारणा उत्पन्न करावे तेवो आ अदुभूत पत्र छे अने ए छपद नो पत्र शट पद नो पत्र जे चारसो ने त्राणू मोँचे ए लल्लुजी महराज पासे आवे छे अने एनी नकल लगुर्यात स्वामी कुझ्य सोभाग भाई ने बोकले छे कि अने साथे साथे एम कायू पर खरू सोभाग भाई ने कान और मुखपाट करी वारं बार एने विशे विचारवानी आमने अग्निया करी है शोभग भाई अत्यांत वृद्ध वस्थामा था वड़ी अगध्य मा लखाये लो पत्र शुत्रात्मक्षाहिली मा लखाये लो पत्र एने स्मृति मा राखो एने याद करो एने कंठस्त करो एजना मुश्किल लागे आठी एवले शीमत राच्चंद्र जी ने विननती करे के आपे गध्य मा छ़ पत्र मने मोक्रियोंग जो बने पन्यरुपे लखी आपो तो मने सरल्त भी याद रही जाए अने सरल्त भी याद रहे यह एचले बारा कंठमा रम्या करे अने मना रहताई मा आप आपो पशी एक बाजू लगूराज स्वामी, विजी तरफ पुज्य श्री सोभाग भाई, अन्या बन्ने नी आव प्रत्यक्ष उपस्थिती साथे आत्मसिद्धी शास्त्र नू सर्जन थाई। श्री आत्मसिद्धी शास्त्र नू सर्व मुमुक्षो ने बाटे परम सखा रूप बनी रही जिए। अन्या अध्यात्म ग्रियान ना एक किर्थी कलश रूप कुरूती एक आव प्रत्यक्ष सोभाग भाई ने कालने रज्जाई। अन्या एथिज। समग्रा भावत दुखनों अक्षाय थाई। यह एक आउशद वयो मृद्य पुझ्यश्री सोभाग भाई ने प्रापतत है। अगे तुम्हें जोगों किक एवी कुरुती जे काल ने वटी जाए, जे समय ने वटी जाए, जे परिस्थिती ने वटी जाए, जे वाई ने वटी जाए, एवी एक महान और अमर कुरुती आप परने मुले हैं। कदाचि कोटी कोटी जन्मों नी साधना पच्छी आ कोई ततकार स्फुरिली वात नसी पर कोटी कोटी जन्मों नी साधना पच्छी एक अध्यात्मनों एक मोती हाथ लागे त्यारे एक मोती हाथ लागे त्यारे एक मोती हाथ लागे त्यारे एक मोती कौने हाथ लागे त्या यह सोभाग भाईने उव एक मोती प्राप्त थायू अने एक साधनाव पचेनों मोती अने एक मोती समय जता मुमुक्षो ना मुक्ती मार्ग नो महासागर बत्ता विगा अले जार वर्ष पुर्वे भगवान महाविज स्वामी यह जे आत्मधर्मनी घोष्णा करिया थी ए व पार्ग ने बता हुआ नुकाम परम कुपारुदेव स्रिमधराच्यव परजिय कर अने त्यारे अक्यूँ छे श्री आत्मसित्री शास्त्रों अने वीशे करूँ अनादी बहु निद्रामा थी जगाडनार मानस जे बहु निद्रामा सुतों जे भवतिक तामा भंया करेच भव ब्रह्मन कर्या करेच तुर्शना लिपसा लालसा इशना जंकना अब धानी पाचर ए दोडेचे ए दोर तो नथी अब धानी पाचर दोडनारो एवो ए सूतेलों मानस जे ए सूतेला मानस ने बहु निद्रामा थी एने जगाडेचे विस प्रह्म मुके लानू समरन करावनार जैने भुली गयो चे बाई ये जगत ना रजण पाठ मा ये भीतरना आत्म तत्वने विस्री गयो चे तो कहें छे कैह आत्म सिद्धिशास्तर ए विसारी गये लानू समरन करावनार जैसे प्राप्ति और प्राप्ति जंकना भाउतिक्ता लालसा अब दाती पीना तो होए अन्य पीना तो थेलो मानस एन्य एक वस्तों ने कदा जीवन भर नख बर पड़े ए आत्मा नी और त्याने आत्मसिद्धी शास्तर ए अंतरधान थाई गयेला अंतर्धान थाई गयेला अत्माने प्रगट करणानू शास्तर चेथ एने विश्या आगल के वायू बोहास्त्र ने ब्रह्मास्त्र थी पराजित करवानू रहस्य बताव नालू अशास्त्र चे अने केवुचे परम पवित्र निल्दोश एवू अशास्त्र निर्मण पवित्र सात्विक गुणों नी सम्रुद्धी सापड़े पवित्रता सापड़े ए आसमास मास्या सत्वद पहलाए निर्मणमटrav ने मलिन अंशने मलिन टाउने कोई रागने कोई दवेशने कश्युधाह कं इंस निर्मर धारा वेती होई एवो अनुभाव आत्मसिद्धी शास्त्र ना अभ्यासी ने ताय अन्ने निर्दोश एवो शास्त्र के ज्या कोई खंडन-बंडन नी प्रक्रिया पर सत्य ने उजागर करूवा दिवाद सत्या नो सूर्यuh पूर्ण पणए प्रकाशित्ता ये श्रीमत्राच्यंदर जी एक स्थाने कहिऊ छे के शास्त्र ज्यांथी निवेडो रथी अनुभाव ज्यानथी निवेडो चरह outta अनुभाव ज्याननों एक वतलुक्स ये अपनने आत्मसिद्धी शास्तिर उप्रप़ा अने बाटे मुल वाच्छे पूताना रूप ने जानुवानी, भीतर ने जानुवानी, आत्मा तत्वने वडखवानी, शरक पुर्णी माना दिव से, जे मधुबिंदू छीप मां पड़े, आपने हम कही है जे, इशू थाए, ए मोती बने छे, तेम, पुझ्यश्री वाईनी आ विनंती, ए विनंती एवा समयान एवा पुरुष्ट द्वारा थाई, के जैने परिड़ा में, शिमध राज्यमर जी ना रदय माथी, प्रगटे ली आत्मसिद्धी शास्त्रा आपने प्राप्त थाई, विक्रम सम्मत उगनी सो बावन, आसो वद एकम इसमी ओक्टोबर अधार्सो चन्नो, आदिव से अत्मसिद्धी शास्त्रा नो ले खंद है, नडियाद गामना, नाना कुम्बनात्र, महादेव ना, मंदिर ना, एक सादा ओरुडा मा, आ जगतो धारग ज्यान प्रगट था, संध्याना समय, श्रिमध राज्चंद्र जी, मार्थी फरी ने पाचha अव्या, इस जमान उते जवे लाइट नो थी, एने एमने महमने मुक्षू अंबालाल भाई ने करू, अंबालाल फानस ले, आने विने मुर्ती महमने मुक्षू अंबालाल भाई हाथ मां फानस ले और उबार आया, उगंत्री स्वर्षनी शिमध श्रिमाजी नी वाय, मेज पर पड़े लोग खड़ियो कलम अने कागल, एमा बस आपो आप दोहड बेकर लाग सुधी इवानी वेहती रही। और जाने एक संजीवनी अम्रूत ए उतरी आविव, आक्षने अना समयन आस थाड़े। और एटले एदी पाच्छान कायों कानन होशे। श्रिमाजी नी वितरागता तो सव कोई जानता आता, वितरागी पुरुष अता, पर एथिये विशेश, ए आत्म समाधी मा सतत रममान रहता आवा वितरागी पुरुष। जेमने मौने एकांतने सर्वसंग त्याग परिये छे। एमने आ प्रकारनू लेखन करवानू आवश्यक्ता शामाटे। आवा वितरागी पुरुष ने जहने पासे पहली शरत अत्मार्थी बनो, इवा आत्मार्थी पुरुष। एमने आनू सर्जन शामाटे करे। एक प्रश्ना आपना चित्तमादा। त्यारे एक भुल्वु न जोई है कि आ वितरागी पुरुष। एमनी करुणा एक धारा होती न थी। एमनी करुणा ए मैं धारा मां चालती हुएती हुए। एक करुणा चे ये बहिर जगत प्रतियरी अपनी करुणा। मदद करवी। साहई करवी। अपने जानिये चे के दुशकालना काम मा घास चालो आवे। तो कही रीते आप वो एहनी पर आखी वात श्रीमत जीये पोते एक पत्रमा लखी चे। एक तो जगत हित नी चीनता। जगत कल्यहान नी चीनता। लोको दुखी थता होए, वेदना ग्रस्त अओए। इनी चीनता। अडने इपी ये करुणा नी बीजी धारा। पहली करुणा मा मानस न मानस शरी ले लाक्ष मा राकिए। आकरोणा मां मरस्ता आत्माय लक्षमालाखे में। अरे यहा च्छाः कि प्यली करोणामां देह नी वाद छे अरे आकरोणामां देहाती अवस्थानी वाद पेली करूणा मां एक एवो भाव छे कोई दे पीडा दूर करवान। अने आचे आंतरिक प्रसन्यता प्रेकटावान। जे आनंद गंजी नी माफक बोली उठाए के अम हम अमर भहे न मरेंगे एवी वात एवी करूणा एवी आजे। अने कर्म रहीत थया विना देह रहीत थवातू नथी अने कर्म रहीत तोज थवाए जो व्यक्ति रागत द्वेश रहीत थाए। यह लेके आव वित्रागता अही एक करूणा साथे प्रवर्त मांचे। शाबाटे कोई सग्पात्र आवे कोई खरो मुमुक्षु आवे और एना जीवन ने आत्मसिद्धी शास्त्र थी एक आंतरिक अवस्थानों मार्ग प्राप्त थाए। एक मुक्ती नों पंथ माने एक मुक्षु मार्ग नी जांखी थाए। और ए पंथे प्रायान करें ए भी भावना थी एमने आत्मसिद्धी शास्त्र नी रचना करें। मीजी माजू एमने जोयू के यह संकुचित्ता धर्म मा पैसी गए जहा। अनौनी जोयू कि जह संकुचित्धा धर्म मा पैसी गह जहूता। और इटले एमने आहिया, आत्मसत्य नों प्रकाश प्रक्टाववा माटे, संकुचित्ता माथी दूर जवा माटे, राग अने द्वेश्ति पर एवा वितराग नी उलक आपवा माटे आत्मसिद्धिशास्त्र नूं सर्जन करुज़़़़़़़़़़़़़़़़़ और राग ना वादळण नो है, पर राग ना वादण नो है, उलक आख लग?! जया द्वेशनी विज्वलियों ना चमकार न थी, एक निरभ्र, इतले के वादर विहोनूं, एक जाज्ज्वल्यमान आकाश चे, एक आकाश मतावनों इमनों आशेर दो विचारवा आत्मार्थी ने भाख्यों अत्र अगोप्य, आपदना प्रत्यक शब्द में किटली गहनता चे, विचारवा आत्मार्थी ने आवाद कौनी चे, आ जगतमा किटलाक देहित साधना राचे, और किटलाक आत्महीत साधना राचे, जे देहित सादे चे ए मात्रम, आखु जीवन क्या तो लोकेशनामा, क्या तो वित्तेशनामा, एकले के पैसानी इच्छामा, क्या तो किरती नी इच्छामा, क्या तो पुत्रेशनामा, क्या तो संतानी इच्छामा, पो तनो जीवन गालता हो जी, एमनी पासे जीवन नू प् आत्म सिद्धी शास्त्र कहें चैशे कि अहीं तो आत्मार सेनी वात चैशे जैने देह नू हित साधू नती जैने आत्मानू हित साधू चैशे एनी वात चैशे अर एटले आत्मसिद्धी शास्त्र ना नी पहली शरत एना प्रवेश करना नी पहली शरत ए आत्मार्थी बनवानी जे आत्मार्थी होई तेज आ विचार करी शक है अर एटले ज आत्मार्थी जीव ने सम्यक पणू प्राप्त थाए तेथी मोक्ष्नो मार्ग अहिया आत्मसिद्धी शास्त्र मां खुब स्पष्टरीते वर्नागे अगोप्य आ कोई गुप्त वात ना थी कोई गहन वात कोई रहस्य ना थी कजे मा कोई साभान्य मनस कोई अगोप्य ना थी गोपन ना थी चुपावेलो ना थी पर अहीं यह अध्यात्म मार्ग ने बहुस्पश्चरीते आत्मार्थी ने सम्झाए विस्वर्ता थी आलेक होच अने आज चे आत्मसिद्धी शास्त्र नी विशेष्टा अने इतले जुओ तावे कि आख्वी आत्म सिद्धी शास्त्र एक कई रीते वहें चे गुरु अने शेष्चेना सम्वाध रुपे रचना चाले अपने खनी बावतों ने उस्ष्मरण थाए कि ज्यारे अग्यार गंदरों नी समक्ष भगवन माविर स्वामी स्वयम एमनी शंका प्रगट करता आने ये शंका नो उत्तर आता आथा अभी कई जांखी अप्रक्रियनी कई जांखी ये अपने आत्मसिद्धी शास्त्र मां करी शके कि जहां आखी वात बुरू शिष्य सम्वाद रूपे आलेखाई जे अने आत्मानी तलेटी माथी आत्मसिद्धी नी शिखर नी वात आत्मानी तलेटी माथी चालता चालता आत्मसिद्धी ना शिखरे कई निते पहुंची श्यकाई एनी सगरी वाद ए अंतर्यात्रानी वाद एमने करी छे अने माटेज आ आत्मसिद्धी शास्त्र ए आपनने आत्म ओडखना उपायो बताला छे सरण भाषामा अने अटलेज आपने हम कही शेके के जैन, दर्शन, जे ध्रव्यानु योग छे एनो निचोड तमारे सम जानवो होए तो तमने ये आत्मसिद्धी शास्त्र पास सेती प्राप्त थाए एनो निचोड आही मोक्ष वाद छे आही कर्म वाद छे अही गिनान ने क गिनान नी उपादान नीमित्य नी भाद छे वाद चे आही बोधि बिज nे भेद गिनान नी वाद छे आंप शदा पास हो जैन दर्शनन अई अई आई आपया ओnes शे। प्वात मियूद कुकि लिघर भिसमसरी ना का अघ्र पाई जी मोर्ण शांत आत्र हें अच्छ हिंव कि फिर घू नो का सुथा नियाँ भॉद मिधर आत्म सिथिया चास्त्र में ध्या Sfind豬怕 से डियाच छाफ भात आव सुस्क्षाणानी वहांने वेफ तो झालो को पहां थाना लिएक आपने हो अब तनो समय तो मुलकत अपनीजर बत और है इस जमाना में, कि जहां पुर्वा पक्षर उपे पोता नी कोई ना वाद केवी, पोता नो एक विरोधी पक्षर अजू करवो, त्यारे व्यक्ति एने जरा हिंता थी जोतो, हिंता थी बोलाव तो, एने विशे अधम वचनों वापरतो, क्यारे मुर्ख इवा सब्दों पर व अन्य दर्शनों प्रत्यनों आदर छे, अने एकले ज शड़ दर्शन नों पंथ मतावे पची, आपन ने आत्मसिद्धी नों पंथ मतावे छे, अने परिणा में आत्मसिद्धी ना पंथ ने जूईने पंडित सुखलाल जी कहे चे कि आतो आकुरुतितो आत्मानु अनुपम उपनीशन्द शे आत्मों उपनीशन्द छे अने एनी साथो साथ नर्शन नी वाद खरी पर दर्शन साथे वास्तव परिस्थिती नी वाद पर खरी एक दर्शन गमे तेटलू महान हो आई पर महान दर्शन ने कई एविरी ते रजू थातू है कि जहां ए दर्शन नी गरी मां खंडित थाती होई अने त्यारे श्रीमद राच्छंदर जी ए आत्मसिद्धी शास्त्र मां अब अधी ब्रह्मना उनू खंडन करिए जड क्रियावादियों अने शुष्क गन्यानियों एने विशिवाद करे जी के क्रियानी जडता अने गिन्यानी शुष्कता अने त्यारे एक एचे के जाती वेश मत मन्तव्य अब अधाथी पर होई एच साधक एपोते यथोत्तर मोक्ष मार्गनी साधना करी शके जी एपोते के चे छोड़ी मत नर्शन कर दो आग्रह तेम विकल्प कहों मार्ग आसाध शे जन्म तेहना अल्प या ये मार्ग नी साधना कहीन जीत था. तो ए depends on your mind Его मार्ग, यह मूँवार्ग जैन धर्वन वमुद मार्ग, प्रभु मार्वीर Mr.र बता वेलों अनने सरणता थी एनने थर्कमदरीत साटों म eligibility अन्या दर्षणों आधरनी साथ्छे आधरवनी गरिमा करवानी साथे आधर इंनने यह बतोव से भएनों आपने जानिये चे गिन्यान क्रियाभ्याम मोक्षा, पर गिन्यान खरू, पर स्रीमाद राजचंदरी जी कह चे शुष्क गिन्यान नहीं, क्रिया खरी, पर स्रीमाद राजचंदर जी कह चे के जड़ क्रिया नहीं, तो किवा गिन्यान अने क्रिया जो ये, गिन्यान अने क्र पर आत्मा मा एक खुमारी आपे अवा गिन्यान अने क्रिया द्वारा आ धर्मनी वाद करें। आध्यात्मना आखन साते एक परकारनी मधूर्तानु पर आखन चे अने एम लागे के सत्यमाजवानी जने अभिलाशा चे जे अकंड सुखनो अभिलाशी चे जने सत्य पाम एक अनुपम ग्रंत चे, रत्यारे एमा आत्म ग्रियान, आत्म उलक, आत्म उपासना, आत्म परिणाम और आत्म समाधी और सगलानू कोई शास्त्र होई तो आत्म सिभ्धी शास्त्र चे, आजे सवासो वर्षे पने असमाध ने एतली जरूँ छे, अपने जोईए तो ए सत्य धर्म तरफ लई जवालों एक मोटों मार्ग आत्मसिद्धी बनी रहे ज़े अपने वे समय आत्मसिद्धी कहे छे के आत्मा छे नित्य छे आत्मा कर्मनों करता छे अने मोख्ष छे अने त्यानों उपाई पर छे इतले आ स्थानकों विशे एस समझा देछे एक एक भाव विशे आएक एक विचार विशे आएक एक तत्व विशे अपनी शद्धा स्थापित करे छे और पच्छी चठ्ठा स्तान मा आपन ले जाएजे। और चठ्ठा स्तान मा देर छता जनी दशा वर्ते देहाती। ते ग्र्यानी ना चरण मा हो वंदन अगणी एवात अहीं महलेज। क्यारेक नर्सी महतानू पद सामलो अखिल ब्रह्मांड मा एकतू श्रीयारी। क्यारेक आनंदगर्ण नू पद सामलो राम कहो रह्मान कहो री। तो क्यारेक अखानू पद सामलो ते यह एम थाई कि आ कवियो एक कवियो न थी। आ अध्यात्म गिन्यानियों ए मातर अध्यात्म गिन्यानियों न थी। आध्यात्म औने कावियाना शीखर परमेठला ऐचहे है अपने जानियाचिह है के स्रिमद राजचंदर जी नानी वैथी काविया करता ता औना अपने एपन जानियाचिहे है के मात마 गांधी जी आती जिया श्रिमाद राच्छंडर जी विशे वाद करे त्यारे कवी राहिचन भाई एम किया चे एक प्रमण कावियत्वा काविय भाव क्या व्योर्मी अन्य ए अश्री आत्मसिद्धिशास्तर मा जुवा बला चे कि वो अस्खलीत काविय प्रवाव है चे कोई उंच्या पहार परती जरनू खड़ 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 वेतू आवतू होई क्या अर्तक्तू न होई मस सतत गातू होई सतत रूम्तू जूम्तू चालतू होई एवो एक काविय नो अनुभाव यहां पने थाईचे अनुग शब्दनू लाघव जूओ किटला ओच्छा शब्द मां किटलो गवन भाव आ शब्द लाघव यहां पूत्य अनुग कदाच आपने भूली गाया चे चेश शाल क sugar, अcompassा किटलो गया, स्भू्सों संब्द लाघचेंद्र जी नो गुज्यराती गध्यमांग। कि भरपूरेव गद्या रख अब बोटु खर्टना बनीच दुर्भाग्य आपड़ाय लक्ष्मावी नदी के गुजिनाती गद्या ना विकास मा श्माद राच्छंडर जी एक अवर्णीय भाड़ आपे अपर अपर कोई गद्या एले कोई निमन नहीं कोई वर्लन नहीं प प्राथान वहां शास्त्र और के वो अपूर्व शास्त्र जे एम को चुके एक तो 142 दीवानों आ प्रकाष्ट जे और ये प्रकाष्णी आपने आर्थी उतारिये कारण कारण मानस आज सुधी पोता ना जगतने रुडू देखार वाथी चालतो होई जे महार चालतो होई आत्मसिद्धी तमने इंसाइड नी वाद करा चे एक कहचे के तमारी खरी यात्रा ये तो महार नों प्रवास न थी पड़ भीतर नी यात्रा चे और एने माटे कहचे सुखधाम नी शूत करो आ ख़यू चे सुखधाम जीवन में क्या थी प्राप्ता थाया सुखधाम तो ए सुखधाम ए मञायिय जगत मा नथी कोई स्थाड़य नथी ए आत्मा मां थी आवती क्षने क्षन जागती एक अपूर्व अनुभूती छे और एवा सुखधाम में जावानू कहचे और त्य एम लागे कि उर्ध्वा आध्यात्मिक भावरूपी कलम थी, गवन चिंतननी नवनित रूप शाही थी, आत्माने जगाड नारू अने उलखाव नारू शड़न्दर्शनना सार समू आत्मसिद्धी शास्त्रनू एमने सर्जन करियो और आ जगत ने एनी भेत मलेु। एवने करूं कि सत्पात्र सादके हम्मेशा आत्मार्थनों विचार करूं और ये जेम जेम आत्मार्थनों विचार करें तेम तेम ए आत्मसिद्धी शास्त्र मां एक प्रकारे गती करें छे आत्मसिद्धी शास्त्र मां शत्र स्थानक नी वाद छे प्रत्यक शंका उनु निरसन, प्रत्यक शंका उने दूर करवानी वहाद, इश्रिमाद राच्चंद्रजी केचे। अनु प्रत्यक शंका उनु निरसने पहली शंका थाई के आत्मा छे खरो अनु नु कारण शे के भहुतिक जगतमा रच्यों पच्यों रहिना नो मानास एने कदा इत्ट्नु बदो रच्यों पच्यों ने चेके आत्मा नो अनसार पुना आउतो नथी अनु त्याने श्माद तक है पुमक्तरा अनु कोवय करें पाल्च के जड़ते चेतन मन या दरव्यों जूदा सहे एंसनों स्वभाव ने पीश Seri ते जड़ते म AKमा ते चीत जा अने अनु उन फीफ आटमा च्यों जूदा तारा माँ चेतन तत्म होवा छता। तू शाम अटेज बाने छे का आत्मा न थी। आद चेतन द्रव्यमाँ इवो विचार करवानी शक्ती छे जट्व माँ न थी। यहले, बहु विलक्षन वाध छे, ने आत्म द्वारा तू आत्मा विशे नी शंका करे छे। यह तो भारे अचरदनी वाद छे, कि जिये तारी पासे छे, यह नथी एउ मानी अने तू चाले छे, पहली वात, यह शंकानों समाधान, यह आत्मा नथी, यह माननार नी शंकानों समाधान करे. यह जिये छे, यह खुए आनों करनार ते, अचरज हेह अषी कि वादश करेर। अभिज स्दाटथ है। एप्राषि बीजासे पगतितने है। किया आत्म पानने थे झाटर थे पना आत्मा नित्या नाथी। तो आप गीजी शंक का विश है कि अना जर्गत्मा हो एद्रव्यनी ना कंसे उनश स्थतानों न थी। अजगतमा कोई द्रव्यनों नाश्टतो नथी अम्मेशा निद्यज रहे अभस्था बज़ाती वाई, अन्य इतले इतले इकेछे कि आत्मा इतो निद्य चे अन्य आत्मा जाने चें कि हूं माणवपन मांती पसार्थर्वन युवनी मां अभयों, युवनी मांती ज़ीवनी जाणने एथी जम आत्मा जाने चे अने मात sagami आतमा क्षानिक होत अत्वा तो नित्यन अवेज अनित्य होत तो बड़ाकी अवस्था Од pope कितर बीजी वाद छे की आत्मा नित्यन नथी आथी शंका कर्वैक एक कोटी शे आत्मा द्रव्ये नीत्य छे पर्याए पलताई बाड़ा दीवय त्रण्यनू ग्ञान एतने थाई त्रीजी वाद छे के आत्मा करता नथी प्रात्चंद्र जी कहें चे के जारे साधक जीवन आत्मा ग्रियान पामें अथ्वा पोते तेस पोताना स्वरुप मा लीन होय त्यारे ते पोताना शुद्ध स्वभावनों करता चे पर जारे ते शूब के अशूब एवा विभाव मा भाव करें चे त्यारे ते निमित्तनी अपेक्षा है तेवाज कर्मों करता बने चेतन जो निजभान मां करता आप स्वभाव वर्ते नहीं निजभान मां करता कर्म प्रभाव अपने जानिये चे के शूब और अशूब विभाव द्वारा जिये कर्मों आ आत्मा बांधे चे ते कर्मों नी स्थिती परिपात थता ते उधे मावे चे अने तेनु फळ आ जीवने भोग वूज पड़े चे आ अनादी सिद्ध सिद्धान्त चे अमा कोई फरक न थी अने अने विशे मध्धाद अर्शनों संबत चे अने एटलेज ए आत्मा ए भोग्ता नथी एवी शंका करवी खोटी चे मुक्षपद विशे नी शंकाना समाधान मा श्रीमत जी कह चे के ज्याने साधक आत्मा संद्गुरु नी आग्निया प्रमाने सत्पुर्शार्थ करी शुभाशुप भावो नी निवर्ते चे शुभाशुप भावो थी ए दूर जाये चे शुभाशुप भावो थी निवर और अनन्त संग, अनन्त सुखना भोगवतारुप मोक्षपद प्रगट थाएचे। वीत्योकाण अनन्त ते कर्म शुभा शुभभाव। तेह शुभा शुभ छेदता उपजे मोक्ष स्वभाव। चक्ठी शंका मोक्ष नो उपाई नथी। त्यारे सिमत जी आत्मसिद्धी शास्त्रीनी सत्तानु मी गाता थी, 108 मी गाता सुधी। यहनों सुंदर वर्णन आते चे। अन्ने बतावेचे मोक्ष नो सचोर्ट मार्ग बतावेचे। यह मार्ग बतावेचे अनन्त उपकार करेचे। राग द्वेश आग्न्यान ए मुख्य कर्मनी ग्रंथ। थाय निवृति जेह थी तेज मोक्ष नो पंथ। आरिते च्छ शंकाओं दूर थाय अन्य सत्य धर्मनो आराधन थाय तो साधक इस सिद्ध बनिशक चे। आज थी सवासो वर्ष पूर्वे रचाय लिए आत्मसिद्धी शास्त्र आ एक वहत्यू आत्मलक्षी तत्म ग्र्यान। आएक अनेक चिवन ने उजालनारी घटना एक प्रकाश तूरियनो प्रकाश एए आजे पर अनेक रदय मा नवा नवा प्रकाश नो नवा नवा भावो नवी नवी द्रश्टी नो आनि सवत्ती वजारे तो प्रणो पंध। एए पंधना मार्गनू दर्शन करावतो रह छे अने ए दर्शन वधूने वधू यक्तियों प्राप्त करें वधूने वधू साधक औरे प्राप्त थाए वधूने वधू मुमुक्षों ने मलें एवी भावना आपने सव सेविये